देश में हवल F7 नाम की नई नवेली कार को आटो एक्सपोर 2020 के दौरान पेश किया गया था और अब कमपनी से जल्द ही भारत में लाँच करने वाली है इस गाड़ी के अर्वांस फीचर दो इंचन आप्शिन और कम कीमत की वज़े से ये गाड़ी काफी पॉपिलर हो सकती ह आईए इस बारे में और बताते हैं लेकिन उसके पहले सिर्फ इतना ही कहेंगे कि प्लीज हमारे चैनल रियोल आटो न्यूस को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजे ताकि नई अपडेट्स आपको मिलते रहें सबसे पहले आपको बता दें कि ये एक नई नवेली SUV होगी और इस वज़र से गाड़ी की लंबाई है 4620 मिलिमीटर चोड़ाई है 1846 मिलिमीटर और उचाई है 1690 मिलिमीटर साथ ही इसका ग्राउंड क्लियरेंस भी पूरे 190 मिलिमीटर का है जो कि इसे हर तरह के रास्ते के लिए परफिक्ट बना देता है इंजिन के मामले में इस गाड़ी में आपको दो इंजिन आप्शन मिलेंगी जिसमें पहला है 1.5 लीटर का पैच्छोल इंजिन जो की 150 बीचपी की पार के साथ 280 न्यूटन मीटर का टॉक दे सकता है दूसरा होगा दो लीटर का इंजिन जो गाड़ी में आपको कंट्रोल के लिए इलेक्ट्रिक पार्ट, स्ट्येरिंग के साथ, डिस्क ब्रेक, इलेक्ट्रोनिक पार्किंग ब्रेक के साथ ही छे ऐर बैग, टायर प्रेशर मॉनीटरिंग, क्रूस कंट्रोल, 360 डिगरी पार्किंग जैसे कई अड़्वांस सेफटी दिये गए हैं गाड़ी में 9 इंच का टच्सक्रीन इंफोटेन्मिन सिस्टम पैनोरमिक संरूफ लेदर अफोल्ट स्ट्री जैसे फीचर्स भी मिलते हैं चुकि यह गाड़ी भारत में कंपनी की पहली गाड़ी होगी तो मुम्किन है कि कंपनी इसे 2021 में लॉंच कर दे और इस यह किसी भी SUV के लिए एक बढ़िया की मत होगी आप क्या कहते हैं कॉमेंट करिए वीडियो को लाइक करिए और हमसे जुड़े रहिए सब्सक्राइब करके और बेल का बटन दबा कर तैंक्यू वेरी माच